हेलो एवरीवन, मैं आपका होस्ट और दोस्त Akash All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं तुगलक वंश। तुगलक वंश से जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं, आज मैं आपको सारे कवर कराऊंगा। ऑडियो है, ध्यान से सुनिएगा, थोड़ी बहुत इमेजेस भी आपको दिखेंगी, लेकिन बस पहले ध्यान से सुन लो। उसके बाद अगर आप अपने नोट्स बनाना चाहो तो लास्ट में नोट डाउन कर लेना। अभी एक काम करो, ईयरफोन लगाओ कान में या ध्यान से सुनो। अगर फोन का आवाज़ ठीक है, कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है, तो आराम से आप इस वीडियो को सुनिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और कभी भी किसी भी एग्जाम में आप बैठ जाना, यहां से क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। तो हुआ क्या था, देखो हमने पढ़ना स्टार्ट किया दिल्ली सल्तनत, मोहम्मद गोरी आया, लूट कर चला गया। मोहम्मद गोरी ने क्या किया, अपने एक गुलाम को यहां पर मतलब छोड़ के चला गया और उसे राजा घोषित कर दिया, और वो गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना एक अलग साम्राज्य बनाया और उस साम्राज्य का नाम हुआ गुलाम वंश। क्या नाम हुआ? गुलाम वंश उसका नाम हुआ, और गुलाम वंश के ना, उसका दूसरा नाम हुआ ममलूक वंश। तो फिर हमने, अ, कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पढ़ा, इल्तुतमिश के बारे में पढ़ा, रजिया सुल्तान के बारे में और बलबन के बारे में। फिर इनका जो शासन है वो 1206 से लेकर 1290 ईस्वी तक रहा गुलाम वंश। गुलाम वंश के बाद जो दूसरा साम्राज्य आया वो था खिलजी वंश। खिलजी वंश की स्थापना जलालुद्दीन खिलजी ने की। उसके बाद हमने अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ा, मार्केट रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ा, और दाग प्रथा और हुलिया प्रथा जो उसने स्टार्ट की अलाउद्दीन खिलजी ने, हमने उसके बारे में भी पढ़ा। अब जो दिल्ली सल्तनत के अंदर तीसरी डायनेस्टी आई वो थी तुगलक वंश, जिसने राज किया तेरह बीस, तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक, और खिलजी वंश ने राज किया था 1290 से 1320 तक। अब ये वीडियो स्टार्ट होता है। आज हम पढ़ने वाले हैं तुगलक वंश। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो एक बार, लगे कि हाँ कुछ बेहतरीन पढ़ने वाले हो। तो तुगलक वंश, इसका स्थापक जो थे, जो इसकी स्थापना की गई तुगलक वंश की, वो की गई ग्यासुद्दीन तुगलक द्वारा। तो ग्यासुद्दीन तुगलक ने जो है तुगलक वंश की स्थापना की गई, और सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण जो है तुगलक वंश के अंदर ही होता है। सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण किया गया तुगलक वंश ने। कभी हाल ही में एक पेपर हुआ था, उसमें पूछा था कि दिल्ली सल्तनत में यह लाइन किसने बोली थी। लाइन ये है कि हुजूर दिल्ली चलो, दिल्ली अभी बहुत दूर है। सॉरी, तो लाइन क्या थी, हुजूर दिल्ली अभी बहुत दूर है। तो ये लाइन बोली थी निजामुद्दीन औलिया ने। किसको बोली थी? ग्यासुद्दीन तुगलक को बोली थी निजामुद्दीन औलिया ने कि हुजूर दिल्ली अभी बहुत दूर है। अगर हम बात करते हैं तुगलक वंश की, तुगलक वंश में 1325 में, 1320 में ग्यासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश का स्थापना किया। 1325 में एक राजा बनता है और उसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। क्या नाम था? मोहम्मद बिन तुगलक। और मोहम्मद बिन तुगलक को ही रक्त पिपासु कहा गया है। क्या बोला गया है? रक्त पिपासु। रक्त पिपासु, या फिर आप बोल सकते हैं पागल राजा भी इसको बोला गया है, बेवकूफ राजा बोला गया है मोहम्मद बिन तुगलक को। अगर हम बात करें पूरी दिल्ली सल्तनत में, इवन मुगल्स भी आएंगे, उसमें सबसे पढ़ा लिखा राजा था मोहम्मद बिन तुगलक, लेकिन फिर भी उसे क्या कहा गया? सबसे बेवकूफ राजा, सबसे पागल राजा बोला गया मोहम्मद बिन तुगलक को। उसके कई कारण रहे, जैसे मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को ट्रांसफर कर दिया दिल्ली से देवगिरी में, ठीक है, दिल्ली से इसने अपनी ट्रांसफर को, अपनी राजधानी को दिल्ली से और देवगिरी में ट्रांसफर किया था इसने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, और इसका नाम रख दिया था दौलताबाद। क्या नाम रखा? दौलताबाद, क्योंकि ये चाहता था साउथ पर कंट्रोल करना। आप मैप के अंदर देखिए, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक चाहता था कि यह यहां कहीं आसपास ऐसी जगह पर अपनी राजधानी जो है ट्रांसफर की जाए कि वो दिल्ली का भी कंट्रोल कर सके और साउथ को भी कंट्रोल कर सके। अब लेके चल दिया अपनी सेना साउथ की तरफ, लेकिन अब बिना तैयारियों के जाओगे तो क्या होगा, मरोगे। अब वहां से वहां गया, वहां से वहां गया, दोबारा दौलताबाद उससे बात बनी नहीं, क्योंकि यहां पर दंगे होने लगे दिल्ली के अंदर। तो मतलब एक तरीके से परेशान हो गया, फिर दोबारा दिल्ली वापस लौट के आया। पैसों का खर्चा, ऊपर से कुछ नहीं हुआ, अपनी पूरी प्रजा को लेकर चल दिया था। तो मतलब इस तरीके से उसे बेवकूफ कहा गया। दूसरा उसने जो काम किया था वो था सिक्कों का। अब आप लोगों ने पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया था कि सिक्के उस टाइम पे कुछ ज्यादा ही चल रहे थे, ठीक है। अपनी तर, हर एक राजा अपनी करेंसी बनवाता था। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने सोचा क्यों ना ऐसे सिक्के बनवाए जाए जो कम पैसे में बने। तो उसने क्या किया, उसने कुछ सिक्कों का निर्माण कराया और वे सिक्के थे तांबे के। किसके? तांबे वगैरह के। उसने जैसे पीतल और तांबे के सिक्के बनवाए उसने। तो मतलब उसने बोल दिया कि मेरे शासन में तांबे और पीतल के सिक्के चलेंगे। ये किसने बोला? मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो मतलब तांबा और पीतल के सिक्के उसने स्टार्ट करा दिए। अब तांबा और पीतल इजीली अवेलेबल होता है, लोगों के पास भी तांबा और पीतल था। उन्होंने क्या किया, खुद घर पे अपने सिक्के बनाने स्टार्ट कर दिए। तो इस वजह से क्या हुआ, अब उसे अपना ये डिसीजन भी वापस लेने लगा, लेना पड़ा, और जितने लोगों ने सिक्के बनाए थे उसके बदले में उसे चांदी के सिक्के वापस करने पड़े। तो मतलब वो सोचता अच्छा था लेकिन परिणाम हमेशा गलत निकले। इस वजह से इसे आ, मतलब बोला गया है दिल्ली सल्तनत का सबसे पढ़ा लिखा होने के बाद भी सबसे मूर्ख नेता मोहम्मद बिन तुगलक को बोला गया है। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के लिए एक विभाग का भी स्थापना किया था जिसका नाम था अमीर ए कोही। कृषि के लिए एक अलग विभाग बनाया इसने और इसका नाम दिया इसने अमीर ए कोही विभाग। तो कृषि के लिए काफी पूछा गया कि अमीर ए कोही किसके लिए था, तो कृषि के लिए था और इसका स्थापना किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा। और अगर हम पढ़ते हैं मोहम्मद बिन तुगलक एक अफ्रीकी यात्री था इब्न बतूता, जो इसी के समय में भारत आया था। तो इसी के समय में भारत आया था इब्न बतूता।
और इस सुल्तान ने इसको अपना दिल्ली का काजी नियुक्त कर दिया था। तो पूछा जाता है इब्न बतूता जो है वो किसके समय में आया था? तो इब्न बतूता जो है वो इसी के समय में आया और इसे इसने अपना सुल्तान मतलब काजी बना दिया और अपने राजदूत के रूप में इब्न बतूता को इसने चीन भी भेजा था। इब्न बतूता की एक पुस्तक भी है, एक पुस्तक लिखी थी इब्न बतूता ने जिसका नाम था रेहाला। क्या नाम था? रेहला। जो पुस्तक है ये इब्न बतूता द्वारा ही लिखी गई है, ठीक है। और इसने जो है चार कर भी लगाए थे मोहम्मद बिन तुगलक ने, एक था खराज, खम्स, जजिया और जकात, ये चार कर लगाए गए, ठीक है। और जो रिहाला पुस्तक है इसमें मोहम्मद बिन तुगलक की घटनाओं के बारे में वर्णन है। अब जो जजिया है इसने स्टार्ट किया था लेकिन जजिया लगाया नहीं था। जजिया को लगाने वाला पहला राजा बना फिरोज शाह तुगलक। कौन बना? फिरोज शाह तुगलक जो है ये जजिया को लगाने वाला पहला राजा बना, ठीक है। तो जो है फिरोज शाह तुगलक जो है पहला राजा बना जिसने जजिया कर लगाया। जजिया कर आप जो है मुगल डायनेस्टी के अंदर भी पढ़ने वाले हैं। और उसके बाद उलेमाओं के आदेश पर इसने एक नया टैक्स लगाया जो था कर सिंचाई, सिंचाई कर। फिरोज शाह तुगलक ने जो पहले मौलवी काजी होते थे उन्हें उलेमा बोलते थे, उन्होंने बताया कि आप एक और मतलब कर सिंचाई, सिंचाई कर जो है इसने एक टैक्स और लगाया और जिसमें जितना भी उपज होती थी, एक किसान अगर मान लो एक किसान के यहाँ दस किलो गेहूं हुआ तो एक बटा दस जो है वो टैक्स के रूप में राजा को देना पड़ता था। नहरों के निर्माण में और आप बोल सकते हैं सिंचाई की व्यवस्था तुगलक वंश में बहुत अच्छे से हुई है। मतलब लोग ज़्यादातर मतलब थोड़ा ठीक ठाक रहे हैं, आप बोल सकते हैं सिंचाई का प्रयोग अच्छा था, टैक्स तो देना पड़ा लेकिन एक तरीके से खेती अच्छी थी, सुविधाएं थी लोगों के पास। और फिरोज शाह तुगलक ने एक और काम किया था, जो महिला और विधवाएं थी उनकी सहायता के लिए फिरोज शाह तुगलक ने एक नया विभाग बनाया था जिसका नाम था दीवान ए खैरात। तो दीवान ए खैरात बनाने वाला राजा कौन था? फिरोज शाह तुगलक। ये काफी बार एक पेपर में पूछा गया है कि दीवान ए खैरात किसने बनवाया था, तो फिरोज शाह तुगलक ने दीवान ए खैरात बनवाया था जिसमें मुस्लिम महिलाओं की, विधवाओं की और लड़कियों की सहायता की जाती थी। फिरोज शाह तुगलक ने पांच बड़ी बड़ी नहरों का निर्माण कराया। फिरोज शाह तुगलक ने तीन सौ नए नगरों की स्थापना की, क्योंकि बहुत सारे नगर बनाए गए फिरोज शाह तुगलक के नाम पे, जैसे हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर, ठीक है। तो ये सब फिरोज, फिरोज शाह के टाइम पे बनाए गए थे। फिरोज शाह जो कोटला मैदान है दिल्ली में, जिसका भी हाल ही में नाम बदला गया है, ये भी फिरोज शाह तुगलक ने ही बनाया था। इसने अपनी एक आत्मकथा भी लिखी थी। फिरोज शाह तुगलक ने अपनी एक आत्मकथा लिखी, उसका नाम था फुतुवत ए फिरोज शाही। फुतुवत ए फिरोज शाही, ये इसकी आत्मकथा थी, इसने खुद लिखी थी अपनी कहानी फुतुवत ए फिरोज शाही। फुतुवत ए फिरोज शाही जो है इसने अपनी खुद की एक आत्मकथा लिखी। और इसने जो दीवाने एक अलग विभाग भी बनाया था, एक और विभाग इसने बनाया था। एक तो मैंने बताया महिलाओं के लिए दीवाने खैरात बनाया, इसने एक दास विभाग भी बनाया था। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। एक दास विभाग था, उसका इसमें एक लाख अस्सी हजार दास थे और उसके लिए इसने एक दास विभाग बनाया जिसका नाम इसने रखा दीवाने बंदगान। तो दीवान ए बंदगान की स्थापना किसने की थी? ये काफी बार क्वेश्चन पूछा गया है। दीवाने बंदगान की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की, दीवाने खैरात की की, पांच नहरों का निर्माण कराया, कुछ नगर बसाए जैसे फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर, ये कुछ हिसार, फिरोजाबाद, ये इसी के द्वारा बनाए गए थे। जो फिरोज शाह कोटला मैदान है इसका निर्माण भी फिरोज शाह तुगलक ने ही कराया गया था। मध्यकालीन भारत का पहला निरंकुश शासक माना जाता है फिरोज शाह तुगलक को। जो लोक निर्माण विभाग है, सबसे पहले लोक निर्माण विभाग की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने ही की थी। तो ये थोड़ी सी जानकारी थी मोहम्मद बिन तुगलक से। मैंने सारे क्वेश्चन यहां पर आप लोगों को कवर किए। क्या क्या पढ़ा, गयासुद्दीन तुगलक जो है स्थापना करता है और गयासुद्दीन तुगलक को एक नहरों का निर्माण जो है गयासुद्दीन तुगलक ने स्टार्ट करा दिया था कि नहरें बनेगी। उसके बाद हुजूर दिल्ली अभी बहुत दूर है, ये किसने बोला? निजामुद्दीन औलिया ने गयासुद्दीन तुगलक को बोला। सबसे पागल राजा और सबसे पढ़ा लिखा राजा मोहम्मद बिन तुगलक था। अपनी कैपिटल को ट्रांसफर किया क्योंकि साउथ पर आप इमेज के अंदर देख सकते हैं ये इतने शासक <clears throat> सॉरी इतने एरिया के अंडर ये आप देख सकते हैं, ये पूरा तुगलक वंश है जो आप ग्रीन से कलर में देख रहे होंगे। तो यहाँ यहाँ पर तुगलक वंश का शासन रहा है। वो पूरे साउथ को अच्छे से कंट्रोल करना चाहता था, इसलिए उसने कैपिटल दौलताबाद ट्रांसफर किया, लेकिन डिसीजन सही नहीं हुआ। फिर उसने तांबे और आप बोल सकते हैं पीतल के सिक्के जारी किए, वो डिसीजन गलत पड़ गया क्योंकि लोगों ने नकली मुद्राओं का प्रचलन। अब आप कोई बताए कि कोई सिंपल पेपर पे पेपर नोट छापने लगे तो हमें तो मजा आ जाएगा, तो लोगों ने क्या किया, बस सिक्के छापने शुरू कर दिए। अब वो डिसीजन वापस लेना पड़ा, उसके बाद उसके बदले में चांदी के सिक्के वापस देने पड़े। तो मतलब एक तरीके से उसने जितने डिसीजन लिए वो सारे गलत ही साबित हुए। उसने एक कृषि विभाग की स्थापना की जिसका नाम अमीर कोही था। तो पीता और इब्न बतूता इसी के टाइम पे आया, इसने दिल्ली का काजी नियुक्त किया, अपने राजदूत को इसने चीन में भेजा। इब्न बतूता की एक पुस्तक है रेहला, ये मोहम्मद बुद्ध मोहम्मद तुगलक की घटनाओं के बारे में बताती है। ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला पहला राज्य फिरोज शाह तुगलक बना, ठीक है। और चार कर, चार कर की स्टार्ट इसने की यहाँ पर हुई है इस समय में तुगलक वंश में। खराज, खम्स, जजिया और जकात, ये चार कर स्टार्ट हुए तुगलक वंश के अंदर। एक नया कर आया सिंचाई कर एक बटा दस जिसके तहत देना पड़ा। महिलाओं के लिए दीवाने खैरात, जो दास है उनके लिए दीवाने, आप, आप बोल सकते हैं दासों के लिए दीवाने बंदगान और फिरोज शाह कोटला। तो मतलब ये सारी जानकारी थी तुगलक वंश। 1320 से 1414 तक रहा तुगलक वंश और इसका आखिरी शासक हुआ नसीरुद्दीन तुगलक। कौन हुआ? नसीरुद्दीन तुगलक। और इसी के समय में जो है तैमूर लंग ने आक्रमण किया था। तो बस एक ही क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है, तैमूर लंग ने किस तुगलक वंश के शासक के दौरान आक्रमण किया? That is Nasiruddin Tughlaq. तो दोस्तों ये थी जानकारी तुगलक वंश से। एक और इंपॉर्टेंट चीज है, हाँ, जो खिजरबाद और मेरठ में अशोक के स्तंभ है उसको दिल्ली में स्थापित किया गया था फिरोजाबाद, फिरोज शाह तुगलक के समय में। जो अशोक के टोम्ब आप बोल सकते हैं, टोपरा गांव में था मेरठ में, और आप बोल सकते फिरोज खिजरबाद था टोकरा टोपरा गांव में और मेरठ में अशोक के स्तंभ को दिल्ली लाया गया था फिरोज शाह तुगलक के समय में। तो दोस्तों ये था फिरोज Tughlaq Vansh। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, सारी इंपॉर्टेंट जानकारी मिली होगी, एकदम से कुछ नहीं होगा। अब आपने सुना, अब अपने नोट्स बनाइएगा इसी के अकॉर्डिंग, जो इंपॉर्टेंट चीजें लगे उसके अकॉर्डिंग अपने नोट्स लिखिएगा। मैं गारंटी देता हूं फिर आप किसी भी बुक को पढ़ लीजिए, एक भी क्वेश्चन आपको यहां से अलग नहीं लगेगा। आपको लगेगा कि इन 10-15 मिनट में हमने सब कुछ पढ़ लिया है और इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहां पर कवर की गई है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कैसा लगा। मैं उम्मीद करूंगा आपका रिस्पॉन्स जरूर आएगा और कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगर आप व्हाट्सएप टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक करा, प्रोवाइड करा दिया है व्हाट्सएप का, जहां पर आपको पीडीएफ वगैरह बहुत सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, लव यू और बाय।